कोलकाता केस में cbi अब एक नई आरोपी तक पहुंची है। ये नया आरोपी जो है ये तृणमूल कांग्रेस का नेता है जिसका नाम आशीष पांडे बताया गया है। अब अटकलें ये लगाई जा रही हैं कि क्या ये आशीष पांडे संदीप घोष का वही आका है या फिर आका कोई और है और आशीष पांडे की भूमिका इस पूरे केस में कुछ अलग है। आपको याद होगा कि हमने इससे पहले एक वीडियो की थी जिसमें ये बात सामने निकाल कर रखी थी आपके सामने कि संदीप घोष का कोई एक इतना बड़ा बॉस है जिसके इशारों पर संदीप घोष ये सब कर रहा है या जिसके इशारे पर संजय रॉय ये सब कुछ कर रहा है। लेकिन अब टीएमसी के नेता का नाम सामने आया है जिसका नाम आशीष पांडे बताया जा रहा है और अब इस केस में एक नया मोड़ आ चुका है। इस पूरी कहानी के पीछे का रहस्य क्या है इस पर विस्तार से बात करेंगे, साथ ही उन सभी लोगों की भूमिका पर चर्चा करेंगे जिसके ऊपर बैक टू बैक cbi ने धावा बोला है। मेरे साथ अभिषेक मौजूद हैं। अभिषेक, आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले टीएमसी का वो नेता कौन है आशीष पांडे जिस पर अब cbi की नजर पड़ चुकी है?
एक शब्द में अगर कहें नंदिनी, तो ये सुदीप्तो घोष को जैसे ईडी ने नोटिस जारी किया था, हमने बताया था कि टीएमसी के वो भी बड़े नेता विधायक हैं। वैसे ही एक शब्द में कहें तो आशीष पांडे टीएमसी का उभरता हुआ नेता था, यूथ लीडर है। अब ये जो है, ये लाल टी शर्ट वाली एक तस्वीर दिखाई थी हम लोगों ने दर्शकों को, आपको याद होगा। वो जो लाल टी शर्ट वाला आविक डे था, ये जो आशीष पांडे है ये उसका करीबी बताया जा रहा है। आप ये सोचिए आशीष पांडे कौन है, इसके बारे में मैं थोड़ा और विस्तार से बताता हूं। इसके संदीप घोष से भी अच्छे संबंध हैं और आविक डे जो लाल टी शर्ट वाला उस दिन गया था घटना स्थल पे, जिस पे आईएमए ने फटकार लगाई थी, आपने बाकायदा बताया था कि आईएमए ने पूछा था कि पीजीटी का छात्र वो फिंगरप्रिंट स्पेशलिस्ट कैसे बन गया, वो अब आविक डे अंडरग्राउंड है और आशीष पांडे से cbi की टीम पूछताछ कर रही है, ये पता कर रही है। वो घट बड़ी बात यह है कि आशीष पांडे उस दिन घटना स्थल पर मौजूद नहीं था, लेकिन घटना स्थल से थोड़ी दूरी पर उसकी ऐसी भूमिका मिली है कि मैं उस बात पर आऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको बताता हूं कि आशीष पांडे आखिर करता क्या था। तो यूथ लीडर जो किसी पार्टी का होता है वो क्या करता है, वो युवाओं को जोड़ता है। आशीष पांडे इसी तरीके के काम वहां करता था और आशीष पांडे अपने इलाके में काफी पॉपुलर भी था, लेकिन इसकी भूमिका मिली साल्ट लोक के साल्ट लेक एक होटल है, वहां पे एक महिला मित्र के साथ जब ये गया तो उसके बाद एक नई कहानी सामने आई। नंद,
इस पूरे केस में आशीष पांडे की भूमिका क्या रही? क्योंकि जिस तरह से अभिषेक मैंने आपने चर्चा भी की थी कि संदीप घोष का क्या कोई एक बड़ा आका है जिसके, क्योंकि जिस तरह से पूरा एक एक्शन किया गया है, चाहे वो संदीप घोष की तरफ से कोई एक्शन किया गया हो या संजय रॉय की तरफ से या फिर सुदीप्तो रॉय की तरफ से, हर एक चीज़ ऐसी एकदम अगर आप खुद फ्रेम करके देखेंगे जो हमें दर्शक देख रहे हैं तो ऐसा लगेगा कि सब कुछ प्री प्लान है या हर एक किसी को किसी ने फ़ोन पर ऑर्डर दिया हुआ है कि अगर तुमसे ये सवाल पूछा गया है तो तुम इस तरह से रिएक्ट करोगे। इस पूरे मामले में आशीष पांडे की भूमिका क्या रही है?
आशीष पांडे की कहानी एक महीने तक किसी को पता नहीं थी, ये क्या करता है, क्यों इसकी केस में भूमिका होनी चाहिए। तो हुआ ये कि साल्ट लेक एक होटल है, वहाँ उस होटल में 9 अगस्त की रात जिस दिन ये घटना हुई उस दिन आशीष पांडे अपनी गर्लफ्रेंड या फिर वो महिला मित्र थी, क्या थी अभी ये कंफर्म नहीं है, लोग ये लिख रहे हैं कि अपनी गर्लफ्रेंड के साथ वहाँ रुकता है होटल में। और बड़ी बात ये थी हैरानी की कि 9 अगस्त की दोपहर को ये जब वहाँ रुकता है और 10 अगस्त की सुबह सुबह होटल खाली करके चला जाता है। अब वहाँ रुकने का इसका उद्देश्य क्या था ये बात cbi पता नहीं कर पाई। यही पता करने के लिए cbi ने 19 सितंबर को उस होटल के कर्मचारी को बाकायदा विजिटर बुक लेकर बुलाया अपने ऑफिस में, जहां उसका सीजीओ कॉम्प्लेक्स में ऑफिस है cbi का अभी कोलकाता में, वहां पर उसको बुलाया होटल कर्मचारी को। उसने पूरे रिकॉर्ड दिए हैं जो होटल में सीसीटीवी कैमरे लगे हैं, और उसके बाद वो ये एंट्री और एग्जिट की पूरी टाइमिंग देखी cbi ने। उसके बाद आशीष पांडे को पूछताछ के लिए बुलाया। अब तक हिरासत में लिए जाने या गिरफ्तारी की कोई बात सामने नहीं आई है, लेकिन cbi को शक इस बात पे है, cbi आशीष पांडे तक इस तरीके से पहुंची है क्योंकि कई लोगों के फोन रिकॉर्ड में आशीष पांडे के नंबर मिले। अब कई लोग, वो लोग कौन हो सकते हैं आप खुद सोचिए। संदीप घोष का ये करीबी है, तो संदीप घोष के मोबाइल की सीडीआर रिपोर्ट जब cbi ने देखी तो उस कॉल लिस्ट में आशीष पांडे का नाम मिला होगा। यहीं से cbi को शक हुआ होगा, क्योंकि ये दो ही लोगों का करीबी अभी बताया जा रहा है। इसका ये मतलब है कि आशीष पांडे और अविक डे तो अंडरग्राउंड है। अब संजय रॉय से इसका कोई संबंध अभी तक निकल के सामने नहीं आया है। जो दूसरा एक और आरोपी जो पकड़ा गया है अभिजीत मंडल, जो एसएचओ है ताला थाने का, एसएचओ के फोन रिकॉर्ड में इस तरीके की कोई बात अभी सामने नहीं आई है। तो ये इशारा इस ओर जाता है कि संदीप घोष ने बाकायदा आशीष पांडे से बात की होगी, वो फोन में नंबर मिले होंगे उस घटना के दौरान। लेकिन इन लोगों ने होटल की बुकिंग क्यों की थी, क्या कोई प्लानिंग बड़ी थी उससे पहले, क्या कोई प्लान में चेंज हुआ था, ये बात cbi को पता करनी है। क्योंकि दोपहर में होटल बुक होता है, दूसरे दिन सुबह खाली हो जाता है, तो आप समझिए कि किस तरीके से ये पूरा सिनेरियो काम कर रहा है।
जी, क्योंकि चेक इन और चेकआउट का टाइम जो निकल करके आया है वो काफ़ी मतलब कोई ये बिलीव नहीं कर सकता। आप अगर किसी होटल में जाएंगे और तुरंत आपने जो है रात बिताई और सुबह आपने जल्दी में चेकआउट कर दिया, इस चीज़ की वजह से जो है अब cbi का दिमाग घूम चुका है। और सॉल्ट लेक जिस तरह से इसका नाम सामने निकल के आया, अब cbi आशीष पांडे से क्या पूछताछ करते हैं, आशीष पांडे की भूमिका इस केस में सबसे बड़ी बताई जा रही है, क्योंकि जिस तरह से अभिषेक आपने बताया कि कॉल डिटेल्स में आशीष पांडे का नाम सबसे ज़्यादा मिला हुआ है, और साथ ही सबसे पहले आपको याद होगा कि संदीप घोष ने भी उस वारदात की रात जो है तमाम लोगों को फोन लगाया था।
आप लोग को जानकर हैरानी होगी कि तृणमूल कांग्रेस का नेता आशीष पांडे जो है आरजीकर मेडिकल कॉलेज का स्टाफ भी बताया गया है और इससे पहले आरजीकर मेडिकल कॉलेज के कई स्टाफ का नाम जो है इस केस में सामने आया था। जब इस घटना को अंजाम दिया गया था उस दिन उस रात उस हॉस्पिटल में आरजीकर मेडिकल कॉलेज के कई ऐसे स्टाफ थे, चार पांच लोगों का नाम था जिनको अभी रिवील नहीं किया जा रहा और इन्हीं नामों पर जो है cbi अब जो है पूरी जान जुटा रही है और ये माना जा रहा है कि इन चार पांच लोगों के अंडर ही इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया था। अच्छा अभिषेक, एक खबर जो है सामने निकल के आई, जिस तरह से पुलिस कमिश्नर नए तैनात हुए हैं मनोज वर्मा, इनका नाम काफी ज्यादा सुर्खियों में आ रहा है। हाल ही में मनोज वर्मा आरजीकर मेडिकल कॉलेज के अंदर गए और साथ ही सेमिनार हॉल के अंदर भी वो गए हैं। ये पूरी कहानी क्या है?
मनोज वर्मा ने जब पद संभाला पुलिस कमिश्नर का वहाँ का, तो ये इन्होंने नक्सलियों के खिलाफ ऐसे ऐसे अभियान चलाए हैं कि बंगाल की जनता को ये उम्मीद है कि अगर kolkata police के हाथ में केस होता और मनोज वर्मा उस वक्त कमिश्नर होते तो ये हालत नहीं होती, इंसाफ मिल जाता। ये हालात हैं मनोज वर्मा को लेकर वहाँ लोगों में। तो जब ये पद संभालते हैं तो 19 सितंबर को आरजीकर मेडिकल कॉलेज में जाते हैं, उस सेमिनार हॉल में भी जाते हैं और उससे पहले ये तीन जगहों के थाना के जो अधिकारी हैं, तीन थाना के, कोसीपोर, सिंथी और ताला, ये जो ताला थाना एरिया है जिसके एसएचओ को पकड़ा गया है, ये तीन थानों के अधिकारियों के साथ मीटिंग भी करते हैं और ये पता चलता है कि करीब 30 मिनट तक ये आरजीकर मेडिकल कॉलेज के अलग-अलग जगहों पे जाकर अलग-अलग डिपार्टमेंट में वहाँ पे सारी व्यवस्था देखते हैं। अब नए कमिश्नर बने हैं वहाँ के, तो इनका ये देखना भी ज़रूरी है कि वहाँ कॉलेज में क्या हालात हैं, घटना के बाद क्या हालात हैं। लेकिन बड़ी बात यह है नंदिनी कि मनोज वर्मा से हटकर जब हम संदीप घोष वाली बात पे आते हैं, जब वहाँ नए प्रिंसिपल की तैनाती होगी, वहाँ तमाम चीज़ें होंगी, आगे अभी जो होगा आरजीकर मेडिकल कॉलेज में, तो वो वाली बात एक तरफ है, अभी उस पर अपडेट ज़्यादा कुछ नहीं है कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज को अब नए सिरे से जो रैकेट हैं उसको हटाने के बाद नए सिरे से चलाने के लिए क्या-क्या प्लानिंग सरकार करती है। वहाँ जो डॉक्टर्स हैं वो काम पे लौटे हैं, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था को लेकर अभी भी तमाम तरह के वहाँ सवाल उठ रहे हैं। लेकिन जो बड़ी बात एक सामने आई नंदिनी, वो ये कि संदीप घोष को कोई फोन पर ऑर्डर दे रहा था और cbi ने इस बात को बाकायदा एडमिट किया है कोर्ट में। तो ये बात पता चली कि मंडल और घोष, ये जो दोनों लोग हैं, अभिजीत मंडल और संदीप घोष, ये दोनों को जब आमने सामने पूछताछ किया बिठाकर, तो इनको कई ऐसे नंबर मिले हैं जिससे ये पता चला है cbi को कि संदीप घोष को कोई फोन पे ऑर्डर दे रहा था। अब आपने जो पहला सवाल पूछा था, मैं उस सवाल पे आता हूं कि जो ये पकड़ा गया है आशीष पांडे, क्या ये यही आका था? तो इस बात की संभावना अभी दोनों तरफ दिख रही है। अगर आका इतना छोटा था तो ये केस काफी पहले खुल जाता। अगर आका कोई और बड़ा है जो संदीप घोष को फोन पे ऑर्डर दे रहा था, तो वो सिर्फ एक नेता नहीं होगा, ये हो सकता है कि वो कोई बड़ा अधिकारी भी हो और उसका दिमाग केस में सबूतों को हटाने मिटाने को लेकर ज्यादा तेज तर्रार चलता हो। आशीष पांडे आपने बताया उसी कॉलेज के अंदर का बताया जा रहा है, तो हो सकता है आशीष पांडे से जब बातचीत हुई है, जब इसका कॉल डिटेल सामने आया है, तो कई तरह की बातें अब अदालत में जब पेश किया जाता है आरोपी को गिरफ्तारी के बाद, शुरुआती पूछताछ के बाद तो फिलहाल छोड़ दिया गया है, लेकिन जब अगर भूमिका संदिग्ध दिखती है और उसके बाद अदालत में पेशी होती है तो कई बड़ी बातें खुलकर सामने आती है। आशीष पांडे के केस में एक बात साफ हो गई है कि जिस तरीके से टीएमसी नेताओं का एक एक करके नाम सामने आ रहा है, पहले एक पार्षद की बात सामने आना, उसके बाद अब आशीष पांडे का नाम सामने आना, फिर सुदीप्तो रॉय का नाम सामने आना, उनका ये कहना कि संदीप घोष ने मुझे फोन किया था, ये बता रहा है कि किस तरीके से वहां पे पूरी कहानी रची गई और वहां लोग अगर प्रोटेस्ट नहीं करते तो क्या होता आप भी जानती।
हालांकि अब आशीष पांडे वही आका है या फिर आशीष पांडे का इस पूरे केस में रोल कुछ अलग है, ये जांच का विषय है और cbi जो है लगातार जांच कर रही है। हालांकि अगर आका अब कोई और है तो आखिरकार सवाल ये उठता है कि वो आका कौन है जिसे आ, mamatabanerjee बचाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दी है। हालांकि जिस तरह से पहले उनका एक बयान था कि पार्टी की छवि खराब हो रही है, लेकिन एक के बाद एक जिस तरह से उन्हीं के पार्टी के कुछ नेता निकल के आ रहे हैं और सबसे चौंकाने वाली बात अभिषेक, युवा नेता निकल के आ रहे हैं, तो आप खुद सोच सकते हैं कि अगर युवा नेता भी इस केस में शामिल होते हैं तो फिर आने वाली जनरेशन का क्या हाल होगा और आरजीकर मेडिकल कॉलेज के अंदर किस हद तक उस स्कैंडल को अंजाम दिया जा रहा होगा। हालांकि डॉक्टर्स इस समय प्रोटेस्ट पर है, लेकिन साथ ही कुछ डॉक्टर्स भी हैं जो अब अपनी हड़ताल खत्म कर चुके हैं, लेकिन उनका कहना है कि हमारी दो मांगे अभी भी अधूरी हैं और जब तक पश्चिम बंगाल की सरकार हमारी मांगे नहीं मानेंगी हम ओपीडी ज्वाइन नहीं करेंगे। हालांकि जो भी इमरजेंसी की सर्विसेज हैं उनको देखने के लिए जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने अपनी हड़ताल खत्म की हुई है। साथ ही अपडेट की बात करूं तो जो बंगाल में सोनागाची है, वहां के लोगों ने दुर्गा प्रतिमा के लिए मिट्टी देने को मना किया। साथ ही उनका ये कहना है कि इस बार durga puja में ना ही उतनी रौनक होगी और ना ही उतनी धूमधाम से पूजा सेलिब्रेट किया जाएगा, क्योंकि जब तक डॉक्टर बिटिया को इंसाफ नहीं मिलेगा हम अपने हाथ से मिट्टी नहीं देंगे। cbi अपने लेवल पे जांच कर रही है। एक तरफ राजनीतिक पार्टियां जो हैं लगातार अपने बयान दे रही हैं और अब संदीप घोष की जिस तरह की तस्वीरें बाहर आई हैं उससे देखकर साफ पता चल रहा है कि किस तरह की जांच जो है cbi इन सब पर अपना शिकंजा कस रही है। आपका अगर हमसे कोई सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।